हेलो एव्रीवरन वेलकम बैक टुमाई चैनल तो आज के वीडियो में हम बात करेंगे फंगल इफेक्शन लोशन के बारे में आपने देखा होगा 2-3 साल में जो भी मैंने फंगल इफेक्शन लोशन में जो भी रिव्यू किया था वो क्योर माइट का किया था और क्योर लेकिन हमेशा वो सोल्ड आउट रहता है मैं जितने बार भी चैक करती हो ना उतने बार वो सोल्ड आउट रहता है इसका रिजन यह क्योंकि बहुत अच्छा प्रोड़क्ट है और वो इसली कहीं पे असानी से नहीं मिलता है ठीक है बहुत कम जगे हैं से जहां पर वो मिल था ठीक है लेकिन जो मैं आज रिव्यू करने वाली हूँ यह इसका जो फॉर्मॉला है वो थोड़ा सा लगया क्योर मैट से और यह लोशन है आपको सेकेंड ऑप्शन आप रख सकते हो इसे लेकिन फर्स्ट ऑप्शन आप मैं कहूंगी क्योर मैट आपको मिल रहा है तो ब तरह से इसका फॉर्मॉला रहेगा और इसली जो है अब जोब हो जाता है जाधा टाइम के लिए आपको रुखना नहीं पड़ता है कि सूख है उसके बाद हम तो बारा से अप्लाई करें तो यह नौबत नहीं आती इसमें तो इसका जो प्राइज है सेवंटीवन है सेम क्य जसे सबकोच अच्छा है बहुत जल्दी अपजोब भी हो जाता हो रिजल्ट आपको बहुती से दो दिन में अपको इसका इसका रिजल्ट मिलेंगे पर्माट के ही तरह है पंधर थोड़ा साब चेंज है ठीक है अगर क्यूट्स को मिला ती बात है वन्ना फिर आप इसे ट होती है ठीक है तो यह पर्मनेंट है अब आप पे डिपेंट करता है कि आप जीले कपड़े ना पहने गरम चीजें ज्यादा ना खाएं तो आपको बहुत लॉग लास्टिंग इसके रिजड़ रहेंगे तो मेरे तरफ से हाइले रेकमेंडेट लोशन है स्पेसली पंगर इफ तो आपको सिर्फ नाइट के टाई में ट्राय करना है और अगर बॉडी के किसी पार्ट पे हैं तो फिर आप दे नाइट टाइम ट्राय कर सेफ़ते हो एक दिन में आपको दो टाइम करना है तो यह रहा मेरा फाइनल रेव्यू क्यासा लगा जुरू बताई हो आप मिलते कि से ने प्रोड़क्त रिविव किसा तक तक कि लिए बाबाई